आपके साथ मैं हूँ अन्शिका पाठक आपको सीधे लिए चलते हैं आंध्र प्रदिश के राम मंदिर में जहां पर आप देख रहे हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को लेपाक्षी के वीरभद्र मंदिर में पूजा करते हुए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी नजर आ रही है 11 दिन का विशेश अविष्थार और 11 दिन जब थे तभी से शुरुआर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को और भी कई अन्यराम मंदिरों में देखेंगे पिलाल आप देख रहे हैं आंधर प्रदेश के लेपाक्षी मंदिर में इस वक्त पीम मोदी मौजूद है और वीर भद्र मंदिर में पीम मोदी पूजा कर रही है मंत्रो चारण के बीच आप प्रधान मंत्री को देखिए किस तरीके से लीन है भक्ती में पूरा देश स्वक्त राममाय हो चुका है और इस बीच प्रधान मंत्री का जो विशेश अनुष्ठान है उसी के तहत इसी सिलसले में पीएम मोदी आंधर प्रधेश के लेपाक्षी मंदिर पहुचे हैं आपको ये तस्वीर दिखा रही है आंधर प्रधेश का लेपाक्षी मंदिर जहां पर पीएम मोदी मौजूद ह हैं और पूजा कर रही हैं काफी प्राचीन मंदिर है आंधर प्रधेश का लेपाक्षी मंदिर और काफी अनोखा मंदिर इसे कहा जाता है क्योंकि यहां पर बहुत सी ऐसी चीज़े हैं जिससे आप देखेंगे तो कहेंगे कि वाकई में अद्भुत है और ऐसी चीज़े भ नावट है वो काफी जादा अलग है तो आप यह तस्वीर देख रही है आंधर प्रधेश के लेपाक्षी मंदिर में इस वक्त प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी मौजूद हैं और पूजा कर रही है लेपाक्षी मंदिर की एक खास्यत जो आपको बता देते हैं वो हैंगि पिलर टेंपल और इसको हैंगिंग पिलर टेंपल के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि यहां पर एक ऐसी चीज है जिसको देखने के बाद को यकीन ही नहीं कर पाता भारत में इतने मंदिर हैं कि आप घूमते घूमते ठक जाएंगे लेकिन इनकी संक्या कभी खत्म नहीं हो में मौजूद है जहां से आप ये सीधी तस्वीर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की देख रहे हैं लेपाक्षी नाम के इस प्रसिद मंदिर से जुड़ी दिल्चस बात ये है कि इस मंदिर का एक खंबा हवा में जूलता है और इस रहसी की गुथी को वैग्यानिक भी न आते हैं विदेशों से लोग आते हैं दर्शुन के साथ साथ यहां के इस हैंगिंग पिलर को देखने के लिए चाद आपको हैरानी भी होगी लेकिन इस मंदिर में कुल सत्तर खंबे हैं जिसमें से एक खंबा ऐसा है जो जमीन से बिल्कुल भी जुड़ा हुआ नहीं है और खंबा हवा में ही रटका रहता है यह आने वाला हर व्यक्ति यहां पर जो आता है टेस्ट करने के लिए खंबे के नीचे कपड़ा डाल कर जरूर देखता है लेपाक्षी मंदिर को आकाश स्तंब के नाम से भी जाना जाता है यह खंबा जमीन से आधा इंच उपर उठा हु हुआ है क्योंकि तो काफी प्रसिद्ध है 1924 में एक बिटेश एंजिनर हामिल्टन ने रहस्य का पता लगाने के लिए स्तंब को हिलाने की भी कोशिश की थी लेकिन काफी कुछ ऐसी प्राचीन चीजे हमारे देश की हैं जिनके बारे में विदेशों तक चर्चा में है और ये वही मंदिर है लिपाक्शी मंदिर जहां पर आप देख रहे हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को और इसकी मालनता बहुत ही ज़ादा है प्राचीन मंदीर काफी पुराना मंदिर है करते हैं भगवान राम के चरित्र की पूजा करते हैं और उसी चरित्र के केंद्री में रखते हुए आज चाहिए वह महाराश्चता काले राम मंदिर हो जा फिर वीर भद्रा चलम इस वक्षी मंदिर अयोध्या में राम भक्तों का कोंभ लगा है अपने आंगन से वर्षो बिच्ड़े रहे राम भक्त राम नगरी पहुच रहे है प्राम प्रतिष्ठा पहले ही अनुठा धार्मिक संगम हुआ है श्री राम की अयोध्या में ये संगम है कलाकारों का जिनके आस्था और प्रेणा का केंद्र है श्री राम देखिए कैसे एक सांड आर्टिस्ट ने प्रभू राम का चित्र उकेर कर राम भक्तों का दिल जीत लिया राम उत्सव सिर्फ आस्था का उत्सव नहीं है आयोध्या में सिर्फ राम भक्तों का संगम नहीं है भक्ति, प्रेम, कला, सुर, संगीत का उत्सव है ये स्वेन वैश्वत मनु की नगरी में संगम हो रहा है कला प्रेमियों का बस सबके कला का केंद्र राम है सेंड आर्ट का ऐसा अद्भुत नमुना शायद आयोध्या में पहली बार देखने को मिला है यू तो ये कला का प्रदर्शिन है लेकिन इसका भी केंद्र बिंदू प्रभु राम ही है रेज सीयू प्रभु राम को मूर्ती रोप किया कि आयोध्या वासी भी देखकर दंग रहे गए आयोध्या में प्रवेश की श्वात आपको राम लला की तमाम आकरतियां तमाम प्रशंग देखने को मिलेंगे कहीं भृत्य चित्र तो कहीं तमाम खूबशूरत आर्टिस्ट भगवान के जीवन भृत्य पराधारित प्रशंगों की जहां कि आपसा जा रहे हैं हम एक जगा मौजूद हैं जहां पर सेंड आर्ट के आर्टिस्ट यहां पर भगवान की मनमोहक तश्वीर बना रहा है पेशे से कराकार बीच्यू से फाइन आर्ट्स के छात्र और प्रभु राम के परमभक्त रुपेश ने करें पाथ साल पहले एक प्रण लिया था वो प्रण रामलला के मंदिर विराजबान का नहीं था बलकि दुनिया की सबसे उची सेंड आर्ट के जरिये प्रभु राम की कलाकृती बनाना उनका प्रण है और इसी प्रण की पूरा होने का वो इंतजार कर रहे हैं भगवान रामलला की प्राण प्रतिष्ठा अपने उनके घर में अपने मंदिर में हो जाएगी उनका बनवास पूर हो जाएगा तो मैं अपनी दारी बाल कटाऊंगा और इसके साथ ही मैं दुनिया का सबसे उचा सैंड आर्ट बनाकर और देश को भगवान रामलला की स्टोरी पे भगवान रामलला के जीवन काल से अधारित दुनिया का सबसे उचा सैंड कलाकृती बनाकर और भगवान राम लला को समर्पित करूँगा, यही मेरा संकल्पता है यह कहां बलाएंगे? यह मुझे जहाँ स्पोर्ट मिल जाए, जहाँ कोई प्रायोजक मिल जाए रुपेश अपने साथ्यों के साथ देश के अलग-अलग कोनों में जाकर सैंड आर्ट बनाते हैं लेकिन अधिकतर उनके सैंड आर्ट का केंद्र बिंदू श्री राम ही होते हैं इस बार भी वो आयोध्या में प्रभु राम का वनवासी रूप उकेर रहे हैं जिसके साथ में राम मंदिर का मॉडल और राम सेतू बनाने में शामिल रही गिलहरी की तस्वीरे उकेरे गई हैं यानि आयोध्या सिर्फ भक्ती रस में नहीं डूबी है आयोध्या से निउजेटीन के लिए निमिश गोस्वामी के रपॉर्ट तो सैंड आर्टिस्ट ही नहीं म्यूजिक आर्टिस्ट भी सर्यू के तट पर सुर्विखेर रहे हैं कोई बासुरी की धुन राम को सुना रहा है तो कोई गिटार से राम धुन निकाल रहा है तो कोई कागज पर हनुमान का साक्षात स्वरूप उतार रहा है देखिए राम एकांत भी हैं और मैफिल भी राम गीत हैं और संगीत भी अयोध्या का आंगन राम के हर स्वरूप का गवाह रहा सर्यू का तट प्रत्यक्ष दर्शी पात सो वर्षों बाद एक बार फिर अयोध्या का आंगन और सर्यू का तट राम के गीत संगीतों से गुण जुठा है या यू कहें कि कलाकारों का संगम हो रहा है सर्यूतट पर जिसका केंद्र बिंदु है श्री राम देश भर में राम मय माहौल है अयोध्या में तरह तरह के राम भक्त पहुंचे हैं इन्हीं में शामिल हैं राहुल और आनंद जिनकी बासुरी की धुन परमानंद की अनुभूति कराती है राम आएंगे की धुन पर ये दोनों कलाकार इतनी मनमुहक प्रस्तुति दे रहे हैं कि अयुध्या की गलियां राम धुन से गूंज उठी है ये मधुर संगीत कान में जाते ही राम के ध्यान में मगन हो जाते हैं लोग एक से बढ़कर एक राम भक्त अयुध्या में अपनी कलाकार इस राम की पैड़ी पर आ रहे हैं और इस माहौल में और उल्लास और उत्सा घोल रहे हैं एक से बढ़कर एक राम भक्त अयुध्या में अपनी कलाका प्रदर्शन कर रहे हैं अब इस राम भक्त को ही देख लीजिए जिसने राम की पैड़ी पर पैंसिल और तारकोल से ऐसी तस्वीर बनाई कि राम भक्तों का मन मोह लिया राम की पैड़ी पर हम इस वक्त मौझूद हैं और यहां पर एक युवा कलाकार उन्होंने पैंसिल से बजरंग बली की एक तस्वीर बनाई है उनके हरदय में भगवान श्री राम और माता सीता भी राजी हुई है बस्ती के रहने वाले आर्यन कक्षा नौ के चात रहें यो तो उम्र अभी काफी कम है लेकिन उनकी कलाका कोई भी कदरदान हो जाए 630 पन्नों पर 6 महीने में आर्यन ने ये तस्वीर बनाई है जो अयोध्या में राम भक्तों के बीट मुख्य आकर्शन का किंद्र है अयोध्या से नियूज 18 के लिए रिशब मनीत रिपाठी की रिपोर्ट राम उत्सवाब अयोध्या तक सीमित नहीं है बलकि साथ समंदर पार भी राम भक्ती हिलिवरे मार रहे हैं और अमेरिका की अगर हम बात करें तो अमेरिका में बसे वो हजारो लाखो भारतिय जो 22 जन्वरी को आयोध्या में राम लला की प्रान प्रतिष्ठा के लिए आनंदित है उन्होंने अमेरिका के मेरी लैंड में एक ऐसा अनुठा कारिक्रम आयोजित किया जो चर्चा का विशे बना हुआ है आपको भी दिखाते हैं इस रिपोर्ट में राम सिया राम सिया राम सिया राम आयोध्या में सबसे बड़ा सांस्कृत का नुष्ठा अमेरिका में राम भक्तों का भगवा अभियान अमेरिका में गूंज उठीद राम की धुल अमेरिका में लगे जैश्री राम की नारी राम लला की प्राण प्रतिष्ठा का जितना उत्सा अयुध्या में है हर राज्य में है पूरे भारत में है वही उत्सा साथ समंदर पार अमेरिका में भी है हाड कंपा देने वाली ठंडी सरसराती हवाओं के बीच भी प्रभू श्री राम का भगवा ध्वज हाथ में थामे राम भग्तों का उत्सा वैसा ही नजर आ रहा है जैसा लंका पर चड़ाई करते वक्त राम की सीना का था अमेरिका में बसे वो हजारों लाखों भारत ही है जो 22 जनवरी को आयूध्या में राम लाला की प्राण प्रतिष्ठा के लिए आनंदित है उन्होंने अमेरिका के मेरी गोल्ड में एक ऐसा अनूठा कारिक्रम आयोजित किया जो चर्चा का विश्य बना हुआ है अमेरिका में विश्व हिंदो परिशत से जोड़े लोगों ने एक एपिक टेसला म्यूजिकल लाइट शो का आयोजन किया अमेरिका में रहने वाले भारतिय हिंदू अयोध्या में राम मंदर निर्माण से बेहत खुश है और खुद को हिंदू होने पर गौरवान में मैसूस कर रहे है और इस राम बगवान स्टेंपल इनागरेशन कमिंग अप इस अब रिजल्ट और 20 प्लस येर्स 20 प्लस जेनरेशन सब्सक्रिफाइस अक्रॉस 500 प्लस येर्स इट ब्रिंग्स बैक और इट प्राइड इन्दो आइडेंटिटी बीजेपी का सफाई अभ्यान जारी है और इसी कड़ी में केंद्रे मंत्री अनुराग ठाकूर दिली के केनोट प्लेस सिस्थित हनुमान मंदिर में साफसफाई करनी के लिए पहुँचे और मंदर परिसर में पोच्छा लगाया तो तस्वीर आपको दिखा रहे हैं केंद्रेखेल मंत्री अम्राग ठाकूर की ये तस्वीर आप देख...... हैं जिन्होंने हनुमान मंदिर में पोच्छा लगाया और साथी साफ सफाई भी की है के नौट प्लेस में इस्थत ये हनुमान मंदिर है आज आप यहां पर आये हैं तो अक्स्था भियान में आपने सिर्कत की सर कैसे देखते हैं मेरा सौभाग्या है और हर भारतिये को यह सौभाग्या प्राप्त है कि अपने आसपास के किसी भी मंदिर में जाकर स्वस्ता भ्यान को बल दे क्योंकि यह जो अनुष्ठान हम सब ने लिया है मंदिरों को धार्मिक सलों को स्थान करने के लिए वो हम आगे भी करते रहेंगे 22 तरीक तक तो हम इसको जारी रखेंगे ही प्रान पर्थिष्टा का शांदार कारेकरम भी होगा राम भक्तों के लंबा इंतजार वो खतम भी हो गया है और भव्य राम मंदर का निर्मान भी होगा वो सिरु मीडिया में रहने के लिए ये कर रही है क्या कि E.D. के समन जो जारी हुए है उस पे ना जाएं ध्यान भटकाया जाएं यही काम वो कर रहे हैं यह वो लोग हैं जो दस साल से दिल्ली में सरकार में हैं लेकिन मंदिरों से दूरी बनाई रखे हुए हैं और दूसरों को हर महिने पैसा डालते हैं ऐसा क्यों शिरिमाना दर्विंद के जुराल के इसका जव मंदिर बंने कि बात हो रही थी वहां बने नहीं 3,5-5 किलोमिटर दूर मंदिर बना हैं जो लोग चाहते ही नहीं थे कि मंदिर बने करां ऐसे बन कैसे गया हो कैसे लेकिन राम भक्तों की मांग पूरी हुई जो प्रण लिया था वो पूरा हुआ अब यहां होंगा मैं यह तो भग्मान्राम को भी कालपनिक बताते थे राम सेत्यूंग को करते ते कि राम भक्त कहीं जीतना जाएं और जब भव्यराममंदर दो सालों में बन गया तो इनको तो समझ नहीं आहा क्या करें तो क्या है आप तो पहले कहते थी कांग्रेस के लोग कि राम मंद्र बनाएंगे थारीक नहीं बताएंगे अब थारीक स्थान समेस बता दिया निमंत्रन भी पे भुष दिया लेकिन यह राम से दूरी बनाए रखेंगे ॐ न रोग बनाई र्क निया बहुअ बन रहा है और राममय महौल तो हो ही क्या है तो राममय महौल है पूरे देश में काफी उत्सा है लोग और श्रधालू खास्तोर पर कई ऐसे श्रधालू है जो अयद्धकियों जा रही है छोड़े से ब्रेक के लिए यहां पर रुखना होगा आगे भी खबरे जारी रहेंगी बिए्षिवर मोजे